नमस्कार दोस्तों, Sanskar Classes में आप सभी का स्वागत है। तो प्यारे दोस्तों, आज हम आप लोगों के लिए बड़े शानदार क्वेश्चन लेकर आ गए हैं जो BSTC 2023 के लिए रामबाण साबित होने वाली ये क्लास है। तो ध्यानपूर्वक देखना है, 10 मिनट में आपका कुछ नहीं जाएगा, लेकिन एग्जाम के अंदर क्वेश्चन हूबहू मिल जाएंगे। तो चलते हैं अपने प्रथम क्वेश्चन की तरफ। तो देखिए पहला क्वेश्चन आप लोगों का क्या कर रहा है, राजस्थान का पूर्व से पश्चिम सीमा तक विस्तार कितने किलोमीटर का है? राजस्थान का जो पूर्व से पश्चिम सीमा तक जो विस्तार है ना वो कितने किलोमीटर का है? तो लाडले बच्चों याद कर लेना आपका आठ सौ उनहत्तर किलोमीटर का है, ठीक है। लेकिन अगर उत्तर से दक्षिण का पूछ लिया जाए तो कितना हो जाएगा, आठ सौ छब्बीस होगा। उत्तर से दक्षिण का कितना होगा, आठ सौ छब्बीस होगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, ध्यानपूर्वक देखिएगा। जो राजस्थान का वह जिला जिसकी सीमा गुजरात एवं पाकिस्तान से लगती है, गुजरात एवं पाकिस्तान से लगती है, उसके बारे में बताना वो कौन सा जिला होगा। तो देखिए बाड़मेर के जिला ना गुजरात और पाकिस्तान से दोनों से लगती है, ऑप्शन नंबर बी। निम्नलिखित में से राजस्थान राज्य के शुष्क मरुस्थलीय भौतिक विभाग की कौन सी विशेषता नहीं है? तो बताओ भौतिक विभाग की कौन सी विशेषता नहीं है? याद कर लेना आपका, देखिए न्यूनतम तापमांतर, option number B right answer होगा आपका, न्यूनतम तापांतर है जो। निम्नलिखित में से राजस्थान के किस जिले में अरावली पहाड़ियों का विस्तार नहीं है? अरावली पहाड़ियों का जो विस्तार नहीं है ना, उसके बारे में आप लोगों को बताना है। तो जालौर राइट आंसर होगा आपका, जालौर। जालौर एकदम आपका करेक्ट आंसर होगा, ऑप्शन नंबर ए आप लोगों का बिल्कुल सही हो जाएगा, जालौर है जो। अगला देखिएगा, क्षेत्रफल की दृष्टि से राजस्थान का देश में स्थान है। तो बताओ जल्दी जल्दी कि क्षेत्रफल की दृष्टि से देखिए राजस्थान का जो देश में स्थान है ना वो कौन सा होने वाला है। तो देखिए क्षेत्रफल की दृष्टि से first S T number right answer होगा। क्षेत्रफल की दृष्टि से राजस्थान देश का कौन सा स्थान है, नंबर वन स्थान है जो, ठीक है। राजस्थान को मुख्य रूप से कितने भौतिक विभागों में विभाजित किया गया है? राजस्थान को कितने भौतिक विभागों के अंदर विभाजित किया गया है? याद कर लेना आपका चार, चार भौतिक विभागों के अंदर विभाजित किया गया है, याद रख लेना। और एक भी क्वेश्चन को मिस नहीं करना है, क्योंकि प्यारे बच्चों ये सारे वही क्वेश्चन है जो पिछली बार परीक्षा में पूछे हुए क्वेश्चन है सारे के सारे। चलिए, स्वतंत्रता के पश्चात राजस्थान के पहले एवं एकमात्र प्रधानमंत्री बनाए गए। स्वतंत्रता के पश्चात जो बनाए गए उनके बारे में बताना है। तो देखिए हीरालाल शास्त्री बिल्कुल आप लोगों का सही हो जाएगा राइट आंसर, हीरालाल शास्त्री है जो, ठीक है। Option number C right answer होगा आपका, हीरालाल शास्त्री।
स्वतंत्रता के समय राजस्थान में कितने ठिकाने एवं रियासत व केंद्र शासित प्रदेश थे? आंसर बताओ इसके बारे में, राइट आंसर क्या होगा? देखिए इसका आंसर होगा आपका उन्नीस रियासतें और ठिकाने कितने थे? तीन ठिकाने थे, ठीक है। उन्नीस रियासतें, तीन ठिकाने, option number B right answer हो जाएगा आपका। अगला क्वेश्चन देखो, Central and Western Rajput state of Indian. देखिए पुस्तक का अन्य प्रसिद्ध नाम क्या है, इसका जो अन्य प्रसिद्ध नाम है ना उसके बारे में बताना है। देखिए इसका हो जाएगा आपका आ, याद कर लेना आपका एन लस्ट एंड, देखिए एंटिक्विटीज ऑफ राजस्थान। देखिए Annals and Antiquities of Rajasthan बिल्कुल सही होगा, ऑप्शन नंबर बी। घबराओ मत प्यारे बच्चों। और हाँ, अगर आप लोगों को एक बात और बता देता हूँ, अगर आप लोगों ने अभी तक Telegram Channel को ज्वाइन नहीं किया ना तो समझ लेना बहुत कुछ पीछे हो आप, क्योंकि Telegram Channel पर डेली आप लोगों के लिए टेस्ट दिया जाता है, बिल्कुल एमसीक्यूज डाले जाते हैं, आपके लिए पीडीएफ डाली जाती है, आपके लिए नोटिफिकेशन डाला जाता है, तो मिस मत होना है। Telegram Channel का नाम है Sanskar Classes ऑफिशियल, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन के अंदर है। और अगर आप लोगों को जुड़ना है व्हाट्सएप ग्रुप में तो छियानवे अस्सी इक्यासी सत्तानवे अट्ठानवे इस नंबर पर आपको जुड़ जाना है जो, ठीक है। अगला देखो, जॉर्ज थॉमस सन 1800 ईस्वी में राजस्थान के लिए क्या नाम दिया गया था जॉर्ज थॉमस के जरिए? देखिए Rajputana, option number B right answer लगा लेना आप लोगों को, राजपूताना। वर्तमान राजस्थान का निर्माण किस तिथि को हुआ बताइएगा? वर्तमान राजस्थान का जो निर्माण ना किस तिथि को हुआ था, ठीक है। तो वर्तमान राजस्थान का निर्माण लाडले बच्चों 1 नवंबर 1956 को। कब हुआ था? 1 नवंबर 1956 को। Option number D right answer कर लेना आप लोगों को। अगला देखिए, निम्नलिखित में से राजस्थान के किस नगर के संबंध में कहा जाता है कि केवल पत्थरों की टांग ही आपको वहां ले जा सकती है? चित्तौड़गढ़ होगा, जैसलमेर होगा, उदयपुर होगा या फिर जोधपुर होगा। राइट आंसर देखो भाई, इसका आंसर होगा आपका Jaisalmer. Option number B right answer होगा आपका जैसलमेर, जिसे हम बोल सकते हैं ना कि झकास। आंसर क्या हो गया है? झकास आप लोगों का बिल्कुल सही हो गया है। अगला देखिएगा, आधुनिक राजस्थान के निर्माता माने जाते हैं। बताओ जल्दी जल्दी, जो आधुनिक राजस्थान के निर्माता माने जाते हैं ना वो कौन माने जाते हैं? कमेंट करो भाई, आधुनिक राजस्थान के निर्माता कौन माने जाते हैं? तो देखिए इनको बोला जाता है Mohanlal Sukhadia. Option number C right answer होगा आपका मोहनलाल सुखाड़िया। राजस्थान का प्रवेश द्वार एवं पूर्वी द्वार कहलाता है। राजस्थान का एक तो आपका प्रवेश द्वार है और पूर्वी द्वार, इसके संग में ये और बता देना कि सिंह द्वार कौन सा कहलाता है। ये तो भरतपुर होगा प्रवेश द्वार और पूर्वी द्वार। अगर बात आ जाए सिंह द्वार के बारे में तो आप लोगों का अलवर राइट आंसर होगा, अलवर है जो, ठीक है, एकदम आप लोगों का बिल्कुल सही होगा ऑप्शन नंबर सी। अगला देखिएगा, निम्नलिखित में से राजस्थान की कुल स्थलीय सीमा है, जल्दी जल्दी बताओ राजस्थान की जो कुल स्थलीय सीमा है ना वो कितनी होने वाली है? ये होगी आपकी 1070। राजस्थान की कुल स्थलीय सीमा कितनी होगी? 1070। ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही होगा आप लोगों का, 1070 कुल स्थलीय सीमा। जो अगला देखो, मेजा बांध राजस्थान में कौन सी नदी पर बनाया गया है? बताओ प्यारे बच्चों जल्दी जल्दी कि मेजा बांध है कौन सी नदी पर बनाया गया आपका मेजा बांध है जो, इसके बारे में आपको बताना है। कोठारी, बनास, लूनी या हो जाएगा आपका सुगड़ी। कमेंट करो जल्दी जल्दी। इसका आंसर होगा आपका कोठारी। क्या होगा लाडले बच्चों? कोठारी आप लोगों का बिल्कुल सही कर लेना है। ऑप्शन नंबर ए लगाकर कोठारी एकदम राइट आंसर हो जाएगा। देखिए निम्नलिखित में से पोंग बांध राजस्थान के किस नदी पर बनाया गया है? बताओ जल्दी जल्दी, जो पोंग बांध बनाए गए हैं ना इसके बारे में बताना है। सतलज, रावी, चिनाब या व्यास, मिस मत कर देना, बार बार बोल रहा हूं मैं, ठीक है। इसका आंसर क्या होगा? व्यास आप लोगों का बिल्कुल सही होगा, व्यास, ठीक है। Option number D right answer हो जाएगा आपका जो व्यास है जो। अगला देखो, भाखड़ा नांगल परियोजना का हिस्सा राजस्थान में कितना प्रतिशत है? बताओ जल्दी जल्दी भाखड़ा नांगल परियोजना का। तो देखिए कितना हो जाएगा, देखिए पंद्रह पॉइंट बाईस, कितना होगा? पंद्रह पॉइंट बाईस प्रतिशत आप लोगों का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। कितना होगा? पंद्रह पॉइंट बाईस प्रतिशत आप लोगों का राइट आंसर हो गया है जो, ठीक है। अगला देखिएगा जो निम्नलिखित में से राजस्थान, देखिए राज्य में मिट्टी से बंधा बांध कौन सा है? पांचना, मेजा, बीसलपुर या हो जाएगा आपका जाखम। कमेंट करो भाई जल्दी जल्दी। देखिए निम्नलिखित में से राजस्थान राज्य में मिट्टी से बंधा बांध कौन सा है? कमेंट करके बताओ, मिट्टी से बंधा बांध है उसके बारे में बताना है। नंबर उन्नीस का आंसर क्या होगा? पांचना राइट आंसर होगा आपका, पांचना। देखिए लाडले बच्चों option number A right answer होगा आपका पांचना जो, ठीक है। हाँ जी देखो अब मैं आपसे बता देता हूँ, लाइक नहीं किया ना आप लोगों ने, कोई बात ना मत करो, पर यार लाड लोग कर दिया करो यार, इतना मेहनत करते हैं यार, आप लोग नहीं करो, करो करो जल्दी करो एक बार, है ना, करो लाइक कर दो एक बार, ठीक है। तो लाइक तो कर दिया, हाँ अच्छा अच्छा कर दिया ना आप लोगों ने, तो चलो ठीक है बस, तो फिर क्या दिक्कत है। देखिए वह प्रसिद्ध राजपूत राजा कौन था जिसने देखिए राजस्थान में सर्वाधिक दुर्गों का जीर्णोद्धार एवं निर्माण करवाया था। नंबर ट्वेंटी का आंसर देख लेना, महाराणा कुंभा बिल्कुल राइट आंसर होगा आपका, महाराणा कुंभा एकदम राइट आंसर होगा। चलो अगला देखिए, तराइन का मैदान कहाँ है? बताओ भाई जल्दी, तराइन का जो मैदान है ना ये कहाँ पर होगा? राजस्थान में, उत्तर प्रदेश में, हरियाणा में या पंजाब में? अरे जो तराइन का मैदान है ना, तराइन का युद्ध नहीं लड़ा था क्या आप लोगों ने? बताओ भाई तराइन का युद्ध कब लड़ा गया था? तो देखिए नंबर ट्वेंटी वन का राइट आंसर होगा आपका हरियाणा के अंदर होगा, हरियाणा जो, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी। चलो अगला क्वेश्चन, राजस्थान का प्रथम चौहान जो कि कौन था? प्रथम चौहान राज्य कौन सा था?
देखिए उदयपुर, अजमेर, धौलपुर या हो जाएगा आपका अलवर। चौहान के बारे में आप लोगों को बताना है, चौहान है ना, कमेंट करते रहना और गलत आप लोगों को बिल्कुल नहीं करना है, ठीक है। तो देखिए इसका आंसर होगा अजमेर, जिसे हम राजस्थान का हृदय भी कहा जाता है, ठीक है। अजमेर को राजस्थान का क्या कहा जाता है? हृदय भी कहा जाता है। स्थापना वन सन ग्यारह सौ तेरह ईस्वी के अंदर इसकी स्थापना होती है। देखिए सूफी संत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती किसके शासनकाल में राजस्थान आए थे? बताओ भाई किसके शासनकाल में आए थे राजस्थान? ये होगा आपका पृथ्वीराज चौहान तृतीय। किसका हो जाएगा? पृथ्वीराज चौहान तृतीय। राइट आंसर होगा आपका पृथ्वीराज चौहान तृतीय। Option number B right answer लगा लेना, पृथ्वीराज चौहान तृतीय जो, ठीक है। अब तो कोई दिक्कत समस्या नहीं है ना, तो फिर कोई बात नहीं है। अगला देख लेते हैं। तो दी अली चौहान डायनेस्टीज राजस्थान के किस प्रमुख इतिहासकार की रचना है? बताओ ये किस प्रमुख इतिहासकार की रचना होगी? Doctor Dasharath Sharma right answer होगा आपका। क्या होगा? Doctor Dasharath Sharma, option number B right answer होगा आपका, डॉक्टर दशरथ शर्मा जो, ठीक है। अगला देखो, अलाउद्दीन ने राजस्थान में सर्वप्रथम किस राज्य पर देखिए अधिकार किया था? अलाउद्दीन के जरिए जालौर, रणथंभौर, अजमेर या फिर चित्तौड़गढ़। आंसर बताओ भाई। अरे रणथंभौर जो आप लोगों का सवाई माधोपुर के अंदर पड़ता है, ठीक है। अच्छा ये तो आप लोगों ने देख लिया, अब आप लोगों का क्वेश्चन है, उसका आंसर आप लोगों को कमेंट सेक्शन में जरूर बताना है। देखिए छठी शताब्दी के द्वितीय चरण में पश्चिमी राजस्थान का क्षेत्र क्या कहलाता था? गुजरात, देखिए आपका हो जाएगा आपका गुर्जरत्रा या काठियावाड़ा या फिर मारवाड़। कमेंट करो इसका आंसर कौन कौन सांची सांची बतावेगा जो, ठीक है। इसका आंसर आप लोगों को कमेंट सेक्शन में जरूर बता देना, ठीक है। और हाँ, डेली ये क्लास आप लोगों की सात पीएम पर आप लोगों के लिए पच्चीस बड़े इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कराए जाते हैं। तो प्यारे बच्चों, लाडले बच्चों, ले लिया करो, क्योंकि दस मिनट में कुछ नहीं जाता, लेकिन जो आप लोगों के लिए हम दे रहे हैं बना बना के पिछले एग्जामों में पूछे हुए ही सारे क्वेश्चन हैं, तो मिस मत करना क्लास को, ठीक है। तो thank you, like share subscribe भी कर देना। और अब अपनी जो नौ बजे क्लास होने वाली है, आठ बजे क्लास होने वाली है, उसमें जुड़ जाना है। नौ बजे आपका मॉडल पेपर होगा और आठ बजे क्या होगा आपका शिक्षण अभिरुचि की क्लास होगी, ठीक है। तो thank you.